दिल्ली के अस्पतालों में बाहरी लोगों का इलाज रोकने के अरविंद केजरवाल के आदेश को LG अनल भैजल ने बदल दिया और इसके बार राजनीती गर्मा गई केजरवाल ने इसे दिल्ली वालों के लिए बुरी ख़बर बताया तो मनीज से सोधिया ने सीधे बीजेपी के दबाव में LG पर फैसला लेने का आरोप लगा दिया कि करोना करोना तक जब तक करोना है दिल्ली में तब तक दिल्ली के अस्पताल केवल दिल्ली वालों के लिए रिजर्व होने चाहिए दिल्ली सरकार के जो अस्पताल हैं वो अस्पताल केवल Đिली के लोगों के लिए रिजर्व होनी चाहिए दिल्ली के मुख्या के अस्पतालों में सिर्फ दिल्ली वालों के इलाज वाले आदेश को अभी 24 घंटे ही हुए थे कि राजधानी के सूपर बॉस ने फर्मान पलड दिया अलजी अनिल बैजल ने मुख्य मंत्री के आदेश पर रोक लगा दी उपर राज़पाल ने दिल्ली डिजास्टर मैनेजमेंट अथारिटी के चेरिमेन की हैसियत से सीम के फैसले पर वीटो लगाया है नए आदेश के मुताबिब दिल्ली के अस्पतालों में सभी लोगों का इलाज होगा यानि बाहर से आने वाले भी जगा खाली होने पर दिल्ली के सरकारी अस्पतालों में इलाज करा सकेंगे इधर उपराजपाल ने फैसला बदला, उधर दिल्ली सरकार खफा हो गई केजरीवाल ने तुरंथ ट्वीट कर इसे दिल्ली वालों के लिए नई मुसीबत बताया केजरीवाल ने लिखा, एलजी सहाब के आदेश ने दिल्ली के लोगों के लिए बहुत बड़ी समस्या और चुनोती पैदा कर दी है देश भर से आने वाले लोगों के लिए कोरोना महामारी के दौरान इलाज का इंतजाम करना बड़ी चुनोती है शायद भगवान की मर्जी है कि हम पूरे देश के लोगों की सेवा करें हम सब के इलाज का इंतजाम करने की कोशिश करेंगी मुख्यमंत्री के डिप्टी ने सीधे सियासी गेंद फैका और बीजेपी के तरफ टोप का मुह घुमा दिया मैं भात्री जन्ता पार्टी से यह पूछना चाहता हूं कि आप देश में कोरोना के इलाज की राजनीति कर रहे हो, कोरोना के इलाज के काम के लिए काम कर रहे हो या कोरोना के नाम पे राजनीती कर रहे हो राजसरकारों की योजनाओं को फेल करने की राजनीती कर रहे हो कल को अगर दिल्ली में जितने बैड हैं वो दो दिन के अंदर अंदर भर गए तीन दिन के अंदर अंदर भर गए पूरे देश से आके तो उसके बाद में दिल्ली में कोई आदमी बीमार हुआ, दिल्ली में किसी आदमी की मौत हुई तो वो कहा जाएगा आप से तो कहीं कि इलाज होनी रहा ठीक से आम आदमी पार्टी के इस गुसे को बीजेपी सांसत गौतम गंभीर ने और भड़का दिया है गंभीर ने तंसकस्ते हुए ट्विट किया दिल्ली सरकार के दूसरे राज्यों के मरीजों का इलाज नहीं करने के मुर्टता पूना आदेश को खत्म करने के लिए एलजी का उतक्रिष्ट कदम भारत एक है और हमें मिलकर इस महामारी से लड़ना है इंडिया फाइट अगेंस्ट कोरोना दिल्ली में सियासत की भठी तो उसी दिन चड़ गई थी जब सीम केजरिवाल ने बाहरी लोगों के लिए दरवाजे बंद कर दिये थे साफ कह दिया था कि दिल्ली के अस्पतालों में सिर्फ दिल्ली वालों का ही इलाज होगा इस फैसले के बाद दिल्ली में नए नए बने बीजेपी के अध्याक्ष आदेश गुपता ने पलटवार किया सबका इलाज होना चाहिए दिल्ली सरकार के अधीन आने वाले अस्पतालों और प्राविट अस्पतालों में बाहरी लोगों के इलाज पर रोक लगाने के पीछे केजरिवाल सरकार की दलील थी कि जून के अन तक 15,000 कोरोना के मरीज़ों के लिए बैट के जरूरत होगी दिल्ली के अस्पतालों में 60-70 फीस्दी लोग दिल्ली के बाहर के थे ऐसे में बाहरी लोगों को अगर इलाज कराने की जरूरत दी गई तो दिल्ली वालों का क्या होगा लेकिन उप राजपाल के फैसले के बाद दिल्ली के अस्पतालों में बहरी लोगों के लिए रास्ता खुल गया है आज उप राजपाल के साथ केजरिवाल की मीटिंग तैथी लेकिन दिल्ली के सीम की तब्यत खराब होने की वज़ा से अब मनिश सिसोदिया दिल्ली आपदा प्रबंधन अथोरिटी की बैठक में हिस्सा लेंगे हो सकता है कि सिसोदिया इस मीटिंग में उप राजपाल के फैसले का मुद्दा उच्छाल दे पंकट जैन के साथ जितेंदर बहादुर सिंग दिल्ली आज तक बात सियासी मुशायरगी कर लेते हैं जहां चीन सीमा विवाद को लेकर राहुल गांदी और राजपाल सिंगाम ने सामने है सवाल और जवाबों का दौर लगतार जारी है लेकिन अंदाज पूरी तरह से शायराना है और चीन के बीच सीमा की टेंशन ने देश के अंदर सियासी मुशायरा छेर दिया है ट्विटर अब जंग के मैदान पर आ चुका है जहां रक्षा मंतरी राजनात और राहुल गांदी शेरो शायरी में सवाल जवाब का खेल खेल रहे हैं राहुल गांदी के शायराना सवालों का जवाब रक्षा मंतरी ने गालिप के शेर के साथ दिया है मिर्जा गालिप का ही शेर थोड़ा अलग अंदाज में हाथ में दर्द हो तो दवा कीजे हाथ ही जब दर्द हो तो क्या कीजे इतना ही नहीं राजनात ने वर्च्वल रैली के दोरान भी राहुल गांधी पर पलटवार किया वहीं चीन को सक्त संदेश देने की कोशिश की कांग्रेस के वरिश नेता ने और साथी चात राहुल जी ने पूछा और एक और बड़े संसद ने पूछा विरोधी दल के कि सरकार को आकर बतलाना चाहिए कि भारत और चीन की सीमा पर क्या हो रहा है मैं देश का रक्षा मंतरी होने के नाते में कहना चाहता हूँ जो कुछ भी कहना होगा भारत की संसद में खड़े होकर मैं साफ साफ कहूँगा दो टूक कहूँगा इस देश की जनता को गुमराने करें हम लोग किसी भी सूरत में भारत के सम्मान और स्वाइमान पर चोट नहीं पहुंचने देंगे हम किसी के सम्मान और स्वाइमान पर चोट बरदास कर सकते हैं यह हमारे भारत का चरित्र दरसल राहूल गांधी ने अमित्शा के अमेरिका और इसराइल के बाद भारत के सबसे सुरक्षित सीमा होने का दम भरने पर शायराना अंदाज में तंस किया था राहूल ने अपनी ट्विटर हैंडल में लिखा सब को मालूम है सीमा की हकीकत लेकिन दिल को खुश रखने को शायद ये ख्याल अच्छा है इस ट्विटर युद के बीच पार्टी नेता भी एक दूसरे के खिलाफ मैदान पर उतर आए विपक्ष जहां राहूल गांधी के साथ नज़र आया तो वहीं बीजेपी ने राहूल गांधी पर एक के बाद एक हमले शुरू कर दिये psychological warfare, you know the Chinese will do it, we know that, but the government of India should also tell the country I am not concerned about what the Chinese media is releasing, the Global Times is releasing all those videos I am more concerned about what my government is doing, what my prime minister has to tell the country इस पर हमारे जो दुश्मन देश हैं, वो कटाक्ष करें तो समझ में आता है, अपने ही देश के विपक्ष के नेता, अगर अपने ही देश के बियान पर और अपने देश की सीमा सुरक्षित कहने पर कटाक्ष करते हैं, तो इससे बढ़कर दुर्भागपून बात क्या हो स बहराल सियासी मुशायरे के बीच भारत चीन सीमा पर तनाव जारी है जहां दोनों पक्षों के बीच बादचीत का दौर चल रहा है और राजनाज सिंग ने एक बार फिर साफ किया है कि बादचीत से रिवात का हल निकलेगा आनन्द पटेल, पॉलिमी शा, अमान शमिश्रा और अभिशिक भला के साथ आज तविप्यों भारत और चीन के बीच बॉर्डर पर तना तनी खत्म होने का नाम नहीं ले रही चीन से कूटने तिक बाचीत तो चल ही रही है, बावजुद इसके लदाख में चीन के हलिकॉप्टर्स देखे गए है इन सब के बीच किन नौर में भारत चीन बॉर्डर का मुआइना करने लेपनें जनरल आरपी सिंग भी पहुँचे उन्होंने सीमा पर बनी अग्रिम चौकियों का दौरा किया क्या चीन फिर से चल रहा है? कोई नई चाल? लदाख बॉर्र पर देखे गए चीनी हेलिकॉप्टर चीन की हर चाल बाजी का जी हाँ, लदाख में एलेसी पर चीन और भारत के बीच तनाव फिलहाल खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है लदाख में चीनी हेलिकॉप्टर गष्ट करते हुए देखे गए है चीन ऐसी हरकतें कर रहा है जिससे साफ है कि वो मामले को बाचित के जरिये सुलजाने के मूड में नहीं है वैसे भी चीन का ये पुराना रवया रहा है, वो पीठ पीछे ही वार करता है लेकिन इस बार चीन के हर गलत फहमी को दूर करने के लिए भारत तयार है उधर लदाख में चीन अपनी साज़िशे कर रहा है तो इधर भारतिय सेना भी अपनी पूरी तयारी करके मुस्तैद है ये तस्वीरें पश्चिम सैने कमान के प्रमुख लेफटेनेंट जनरल आरपी सिंग की तस्वीर है जनरल आरपी सिंग ने हिमाचल प्रदेश के किनोर से लगी भारत पाकिस्तान सीमा का दौरा किया जनरल आरपी सिंग ने यहां मौजूद अगरिन चौकियों पर पहुंचे उन्होंने तैयारियों का जाइजा लिया जवानों से बात की ऐसे वक्त में जब चीन के साथ भारत की तनातनी का दौर है तो ऐसे में लेफटिने जनरल आरपी सिंग का ये दौरा बहुत माइनी रखता है बता दें कि चीन के साथ हिमाचल की लगभग दोसुएटाइस किलोमेटर लंबी सीमा लगती है जहां पर सेना और आईटी बीपी के जवानों की तैनाती है आज तक ब्योरो लदाग सरहत पर चीन के साथ तनातनी के बीच लूसी पर पाकिस्तान की हरकते भी तेज हो गए है केरन और रामपुर सेक्टर के बाद उरी में भी पाकिस्तान ने बेतहाशा गोली बारी की है और बड़ी बात ये है कि इस इलाके में अरसे बात पाकिस्तानी फोजों ने इतने ताकतवर हथ्यारों का इस्तमाल किया पाकिस्तानी साजिश के बारूद से L.O.C. के नजदीक बसा उरी एक बार फिर दहल उठा L.O.C. के उस पार से पाकिस्तानी सेना भारत के इस गाउं पर अंधा धुंद गोली बारी कर रही है उन्हीं अन्गिनत बारुदी गोलों में से एक जिन्दा शेल मकान के पास गिर गया सीना की बम डिस्पोजल स्कॉर ने मौके पर पहुँच कर इस शेल को खाली जगह पर सुरक्षित तरेके से उड़ा दिया लेकिन पाकिस्तानी गोले लगातार बरस रही हैं और जहां गिर रही हैं वहां ये हाल हो रहा है मकानों की दिवारों में छेदी छेद हैं छटें चलनी हो गई हैं पूरा घर मलबे के धेर में तबदील हो गया है ऐसी देश्चत के बीच सेना यहां के लोगों को बाहर निकाल कर सुरक्षित जगहों तक पहुंचाने में जुटी हैं तबाही का ये मंज़र देखकर घबराई छोटे बच्चों को सेना की जवान बोध में उठा कर ले जा रहे हैं रावा केरन और रामपूर सेक्टर में भी पाकिस्तानी फौज लगातार सीज़ फायर तोड़ रही है एलोसी के पहाड पाकिस्तानी बारुत के धमाकों से लगातार गुंज रही है और चारों तरफ धुआ ही धुआ है इधर घाटी में भी आतंकी वारदातों ने एक बार फिर से जोर पकर ली है उधर लदाख सरहत पर चीन की हलचल भी लगातार बढ़ रही है ऐसे माखौल में एलोसी पर पाकिस्तानी सेना की बेवज़ा गोली बारी किसी बड़ी साज़िश को ध्यान हटाने का शक पैदा कर रही है कहीं चीन और पाकिस्तान मिल जुल कर कुछ खतरनाक तो नहीं पका रहे शुजाउल हक और दाओद शेख किसाथ अश्रफवानी श्रीनगर आज तक पिके मुरादाबाद में सिवलाइन जिलाखा अचानक गोलियों की आवास से गुंज उठा पिस्तॉल लेकर आई एक महला ने दूसरी महला पर दना दन चार गोलियां दा की महला की मौके पर ही मौत हो गई पोलिस ने गोली चलाने वाली महला को मौके से ही गिरफ़तार कर लिया है हत्या के बीचे जो बात सामने आई है वो ये कि दोनों में आपसी विवाद था दरसल दोनी महला एक कारोबारी से दोनों की शादी हुई थी पहली पत्मी ने दूसरी पत्मी के हत्या कर दी और दूसरी पत्मी कर बती थी मौके पर मौजूद लोगों ने इस पूरी घटना को अपने मुबाइल में पर कॉछिस की कि यह साथ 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 के कुछ मिनेट्स कि थी दो साथ दोनों में आपस में तोनों से फर्स सेकंड वाइफ थी पहले साली वीवी सवाना थी जी नवसकार मैं हूं अंजना ओमकश्यप हमें उमीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूही सब्सक्राइब करना ना भूले